अध्याय दो, श्लोक बत्तीस, भगवत गीता। यदृच्छया छोपपन्नं स्वर्गद्वारम् अपावृतम् सुखिनः क्षत्रियः पार्थ लभन्ते युद्धमेदृशम्। अनुवाद। हे पार्थ, अपने आप प्राप्त हुए और खुले हुए इस युद्ध रूपी स्वर्ग के द्वार को भाग्यशाली क्षत्रिय लोग ही प्राप्त करते हैं। व्याख्या। श्री कृष्ण इस श्लोक में अर्जुन को पार्थ कहकर संबोधित कर रहे थे, क्योंकि वह अर्जुन को प्रोत्साहित करने की कोशिश कर रहे थे कि वे कुंती जैसी वीर क्षत्राणी माता के पुत्र थे। यदि अर्जुन आध्यात्मिक ज्ञान में रुचि ना भी रखते हों, तब भी सांसारिक स्तर पर एक क्षत्रिय होने के नाते उनका धर्म, उनका कर्तव्य धर्म की रक्षा के लिए युद्ध करना था। फिर चाहे युद्ध करते हुए उन्हें वीर गति प्राप्त क्यों न हो। रणभूमि में एक क्षत्रिय योद्धा के पास दो ही विकल्प होते हैं, विजय या वीर गति। श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे थे कि अपना स्वधर्म निभाते हुए यदि उन्हें विजयश्री प्राप्त होती है तो उन्हें राजसीय सुख भोगने को मिलेगा और अगर उन्हें वीरगति प्राप्त हुई तो स्वर्ग में स्थान मिलेगा। इस कारण युद्ध लड़ना उनके लिए पूर्णतः लाभकारी रहेगा। इस श्लोक से हमें यह ज्ञान प्राप्त होता है कि आध्यात्मिकता का मतलब अपना सब कुछ त्यागना नहीं होता है, बल्कि श्री कृष्ण अर्जुन का आवाहन करते हुए उसे प्रोत्साहित कर रहे हैं कि वह अपना कर्म, अपना कर्तव्य पूर्ण करे, जबकि अर्जुन अपने कर्तव्य का परित्याग करना चाहता था। श्री कृष्ण अर्जुन में जो परिवर्तन देखना चाहते थे वह आंतरिक था, न कि उसके कर्मों के बाहरी त्याग से संबंधित था।
अगर आपको मेरे इस श्लोक की व्याख्या पसंद आई हो तो कृपया कर मेरे चैनल the mystic demystify को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्ण।